Square root कैसे फाइंड करते हैं? Square Root फाइंड करने का प्रोसीजर नियरली वैसा ही है जैसे डिवीजन करने का प्रोसीजर। अगर मुझे 25 का रूट फाइंड करना है, जो आपको मालूम है 5, 25, डिवीजन की तरह साइन देने का, वो बस सबसे बड़ा नंबर फाइंड करने का जिसको खुद से ही मल्टीप्लाई किया तो प्रोडक्ट का आंसर 25 या 25 से कम। 5 की टेबल, 5 फाइव ज़ा 25, 5 यहीं यहाँ पर भी रखो, 5 यहाँ पर भी रखो, 5 यहाँ पर भी रखो। लाइन पुटअप करो, इनको मल्टीप्लाई करो, आंसर यहाँ पर, इनको सब्ट्रैक्ट करो 0, इनको ऐड करो 10। ये चाहे कितना भी आए, this is the remainder. If remainder is 0 तो ये इसका रूट है, 25 का रूट 5। 64 का रूट 64, you know it is 8, 8, 8, 8, तीन प्लेसेस पे सेम चीज रखनी है। अब इनको मल्टीप्लाई करके जो आंसर आए वो इधर रखो, इनको करो सब्ट्रैक्ट, इनको करो ऐड, इधर चाहे कुछ भी आए, रिमाइंडर इज 0, तो 64 का रूट इज 8। अगर मेरे पास हैं ही दो डिजिट्स, नो इशू। अगर मेरे पास 256 तीन डिजिट्स हैं तो फर्स्ट को अकेला छोड़ो, पीछे दो की जोड़ी। नंबर ऑफ डिजिट्स इवन हो तो सब दो दो की जोड़ियां बनाओ। नंबर ऑफ डिजिट्स ऑड हो तो फर्स्ट अकेला छोड़ो, पीछे दो दो की जोड़ी। फर्स्ट अकेला छोड़ा, पीछे दो की जोड़ी। अब वो नंबर फाइंड करो जिसको खुद से मल्टीप्लाई किया तो उसकी प्रोडक्ट का आंसर 2 या 2 से कम। 1 वन ज़ा 1 होता है, 2 टू ज़ा 4 बन जाएगा, सो 1 वन ज़ा 1, इधर 1, इधर 1, इधर 1।
मल्टीप्लाई करो वन, इधर करो ऐड, इधर करो सब्ट्रैक्ट। डिवाइड में हमेशा एक एक डिजिट नीचे लाते थे, यहाँ पे आपको दो डिजिट नीचे लाने हैं, फाइव सिक्स नीचे लेकर आओ। अब वापस जैसे ऊपर किया, यहाँ पे कोई नंबर रखो, वही नंबर इधर और इधर, फिर उसको इससे मल्टीप्लाई करके इधर। अगर मैं यहाँ पे वन लिखता हूँ तो ट्वेंटी वन को वन से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना होगा। टू लिखता हूँ तो ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करके यहाँ। थ्री रखता हूँ तो थ्री से करके ट्वेंटी थ्री को थ्री से सिक्सटी नाइन छोटा है। अगर फोर लिखा तो ट्वेंटी फोर को फोर से नाइन्टी सिक्स छोटा है। फाइव लिखा तो ट्वेंटी फाइव को फाइव से वन ट्वेंटी फाइव छोटा है। एक काम करो, सिक्स लिखो, यहाँ भी सिक्स, यहाँ भी सिक्स, इनको मल्टीप्लाई करो, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन। इनको करो सब्ट्रैक्ट, इनको करो ऐड। ये चाहे कुछ भी आया, रिमाइंडर ज़ीरो है ना, बस टू फिफ्टी सिक्स का रूट सिक्सटीन। चलो सेवन एटी फोर, एक रफ एग्जाम्पल, एक अकेला पीछे दो की जोड़ी, टू टू ज़ा फोर होता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, इससे बड़ा हो जाएगा तो टू टू टू, टू टू ज़ा इधर फोर, इधर करो सब्ट्रैक्ट, इधर करो ऐड। अब दो डिजिट एक साथ लेकर आओ, एटी फोर। अब आपको जो यहाँ पे रखना है रखो, अगर वन रखा तो फोर्टी वन को वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू रखा तो फोर्टी टू को टू से। ज़रा सोचो, अगर मैं यहाँ पे सेवन रखता हूँ तो फॉर एग्जाम्पल फोर्टी सेवन सेवन ज़ा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन फोर ज़ा twenty eight plus four thirty two, ये भी काफ़ी छोटा है, थ्री ट्वेंटी नाइन हुआ। एक काम करता हूँ, मैं एट रखता हूँ, एट, अगर यहाँ एट, यहाँ भी एट, तो यहाँ भी एट। फोर्टी एट को एट से करो, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी, एट फोर ज़ा thirty two plus six thirty eight, wow हो गया ज़ीरो।
इधर ऐड करो 56, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया तो इसका रूट है ये। अगर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया बाय चांस तो हम यहाँ पे पॉइंट देते हैं और पीछे दो ज़ीरो और देते हैं। याद रखना, डिवाइड करते समय पॉइंट के बाद पॉइंट देकर एक एक ज़ीरो लाते थे, यहाँ पे दो दो ज़ीरो, डिजिट भी दो लाएंगे, ज़ीरोज भी दो, आराम से। फॉर एग्जाम्पल 1225 का रूट 1225 कैसे फाइंड करेंगे? थे ही दो डिजिट्स तो नो इशू, तीन थे तो पहला अलग दो की जोड़ी, चार हैं तो दो दो की जोड़ी, इवन है तो दो दो की जोड़ी, ऑड है, मैं नंबर की बात नहीं कर रहा हूं, number of digits, number of digits तीन पाँच सात थ्री फाइव सेवन है, ऑड है तो एक अकेला, पीछे दो दो की जोड़ी। अगर नंबर ऑफ डिजिट्स इवन है दो चार छः आठ तो सीधे दो दो की जोड़ी। अब चलो ट्वेल्व पे वर्क करेंगे। थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन ट्वेल्व से बढ़ जाएगा, सो थ्री थ्री थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, इसको करो माइनस, इनको करो प्लस, दो डिजिट एक साथ नीचे ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे वन रखा तो सिक्सटी वन को वन से मल्टीप्लाई करके इधर आंसर, टू रखा तो सिक्सटी टू को टू से, उतना ढूंढने को आता है। अगर मैं फाइव रखता हूँ, यहाँ पे भी फाइव, यहाँ पर भी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी प्लस टू थर्टी टू, इधर करो माइनस, इधर करो प्लस, रिमाइंडर ज़ीरो आया तो ये जाने दो, इसका रूट है थर्टी फाइव। अगर मुझे सेवनटीन पॉइंट सिक्स फोर का रूट फाइंड करना है, याद रखना मेरा कंसर्न पॉइंट के पहले वालों का है, पॉइंट के बाद वालों का नहीं। पॉइंट के पहले अगर दो डिजिट्स हैं तो दोनों को एक साथ लो, तीन हैं एक अकेला दो की जोड़ी, चार हैं दो दो की जोड़ी, फोर फोर फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, इनको करो सब्ट्रैक्ट, इनको करो ऐड, पॉइंट इधर दे दो, दो डिजिट एक साथ लाओ सिक्सटी फोर। अब अगर मैं वन लिखूंगा तो एटी वन को वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू लिखूंगा तो एटी टू को टू से, टू टू टू।
82 को 2 से करो, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन। इधर करो माइनस, इधर करो प्लस, ये चाहे कितना भी आए, रिमाइंडर ज़ीरो आया तो 17.64 का रूट 4.2। अगर मुझे 33.64 का रूट निकालना है, 33.64, वर्क ऑन 33, दो डिजिट्स हैं, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स हो जाएगा, फाइव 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 को फाइव से मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी फाइव, थर्टी थ्री में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करो एट, इनको प्लस करो टेन, पॉइंट वैसे का वैसा सिक्सटी फोर। ज़रा सोचो, अगर मैं यहाँ पे फोर दूँ तो हंड्रेड एंड फोर को फोर से करना पड़े, पड़ेगा, हंड्रेड इंटू फोर चार सौ बनेगा, फाइव दूँ तो एक सौ को पाँच से पाँच सौ, क्यों न मैं यहाँ पे एट दूँ, यहाँ पर भी एट, यहाँ पर भी एट, सेम चीज़ तीन प्लेस पर। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करो, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स कैरी, एट ज़ीरो ज़ा ज़ीरो और सिक्स, एट वन ज़ा एट। इधर करो माइनस, इधर करो प्लस, ये चाहे कुछ भी आए, इसका रूट है 5.8। सुनो ना, मैंने आपको बताया है रूट ऑफ थ्री होता है 1.73। ये देखो थ्री का रूट निकालना है, है ही सिर्फ एक डिजिट, तो उसको ले लो, पॉइंट के बाद कुछ नहीं है, zero zero zero, one one one, one into one one, इसको करो माइनस, इसको करो प्लस, थ्री में से वन गया two, one plus one two. अब यहाँ पे कुछ नहीं है, पॉइंट देकर, समझ रहे हो, इधर भी पॉइंट के बाद कुछ नहीं है, zero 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 zero, point देकर दो जीरो लाने हैं, दो zero. Are you getting my point? अगर मैं इसको सेवन देता हूं, seven seven seven, seven into seven forty nine, seven to ज़ा फोर्टीन एंड फोर एटीन, इनको करो ऐड थर्टी फोर, इसको करो सब्ट्रैक्ट, बच जाएगा इलेवन। पॉइंट दे चुके हैं, दो जीरोस दे दो, ये अगर मैं यहाँ पे वन भी देता हूँ तो ये 341 हो गया। 300 को वन से 300, अगर टू दिया तो 300 को थ्री से 900। Are you getting my point? Four दिया तो 300 को फोर से वो 1200 हो जाएगा। तो एक काम करो, थ्री दे दो, थ्री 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 ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड वन टेन। समझ रहे हो? अब इसको माइनस करो और इसको प्लस, ये हो जाएगा थ्री फोर्टी सिक्स। इसको माइनस करोगे तो यहाँ पे बचेगा वन, समझ रहे हो? यहाँ पे टेन नाइन, यहाँ पे बचेगा सेवन और ये ज़ीरो ज़ीरो गया। पॉइंट तो दी हुई है, अब दो ज़ीरो दे दो एंड कंटिन्यू। डिपेंड करता है आपको पॉइंट के बाद, अगर दो डिजिट तक जाइए तो हो गया, तीसरा डिजिट चाहिए तो एक और, एंड सो ऑन।